साल 2018 में आए बॉलिवड की फिल्म फने खान बॉक्स आफिस पर उतना खास कमाल तो नहीं दिखा पाई फिल्भी इस फिल्म ने काफी तालीफे बटोरी इसकी वज़े ये थी कि बॉलिवड की ब्यूटी क्यूइन अश्वेरिया राय और बॉलिवड के एक्टर राजकुमार राव के रोमैंस को दर्शकों ने काफी पसंद किया है इस फिल्म में सुपरस्टार थे बॉलिवुड में अपनी आखर से दिवाना बनाने वाली एश्वेरिया राय, बॉलिवुड के जखास अनिल कपूर और बॉलिवुड के एक्टर राजकुमार राव वहीं आपको बता दे कि एश्वेरिया राय के साथ 18 साल बाद इस फिल्म के जरिये अनिल कपूर नजर आये थे रिपोर्ट्स के अनुसार इस फिल्म को करने के बाद राजकुमार ने एश्वेरिया के साथ काम करने को लेकर एक बड़ा फुलासा किया है उन्होंने बताया है कि जब वो इस फिल्म की शुटिंग एश्वेरिया राय के साथ कर रहे थे तब वो बहुत खबराए हुए थे राजकुमार राव बताते है कि एश्वेरिया राय बचन उनका शिरू से खरश रही है ऐसे में फिल्म में उनके साथ रॉमेंटिक सीन फिल्माना किसी सो भागय से कम नहीं था इसलिए जब फने खा में उनके एश्वेरिया राय के साथ उनके रॉमेंटिक सीन को फिल्माया गया तो वह उस समय काफिक घबराए हुए थे यह सब राजकुमान ने बॉलिवुड के प्रेडियूसर करन जोर के चैट शो कॉफी विद करन में बताते है इसे सुनने के बाद करन जोर और उनके साथ आई बॉलिवुड की एक्ट्रेस भूमी पांडे कर हसने लगते है नेक्स्नेंग नियूसरों से अब बुलवाई की रिपोर्ट